हेलो फ्रेंट आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे की बिहार के बहुत सारे ऐसे पेंसन धारी है जिनका पेंसन को नोट ट्रेसेबूल में डाल दिया गया है तो नोट ट्रेसेबूल क्या है और नोट ट्रेसेबूल में जाने से पैसा क्यों बंद हो जाता है आए हम जा अर्थी.bih.nic.in इस सबसे उपर फर्स्ट वल आपकर कलिक करना है उसके बाद यहां पर देखिये फर्स्ट लिंक जो है फर ब्लॉक डिस्टिक डिपार्टमेंट लोगिन इसपर कलिक करना है और यहां पेमेंट रिपोर्ट में जाना है और यहां पर अगर-pia3 Beneficiary Status list इसपर कलिक करना है List पहले हम देख लेते हैं तो आपना ब्लॉक से आते हैं आपना ब्लॉक से आते हैं अपना ब्लॉक से षुद। करिएगा और यहां पर सर्च कर लीजेगा सर्च करने के बाद हम किसी भी पेज़ पर क्लिक कर देते हैं यहां पर देख लिए हमें मिल गया है लाभार्ति को नोट ट्रेसेबल किया गया है अगर इस तरह का मामला है तो लाभार्ति का पैसा जो परतिमा मिल रहा था वह आना बंध हो जाता है तो उसको चालू करवाने के लिए है सबसे पहले उसको अगर आप लोग के पास अधार काड़ और एकाउंट नम्बर है तो आप असानी से आप खुळ से चेक कर सकते हैं उस चेक करने के लिए हरे यह पर चेक बेनफेक्स्री एश्टेटेस करना है आपना जिश्टिक्स सेलेक्ट करना है अपना ब्लोक इलेक वर्तमान स्तिति में दिखा रहा है इनका पैसान अभी बंद हो चुका है बंद हो चुका है तो आप लोगों को घंबरानी के को भी ज़रूरत नहीं 24 घंटा में आपका फिर से चलू कर दिया जाएगा आपको प्रखन काडियाले चल जाना है वहाँ पे RTPH counter पे जो भी समाजिक स्वक्षा से होंगे और इलावार्थी और pension का काम जो भी देखते होंगे उनसे मिलना है आपको और उनको बताना है पेंशन को note traceable में डाल दिया गया है इसे सही कर देजिए अगर कर देते हैं तो ठीक है नहीं तो आप एक आवेदन लिखके वहाँ के परखंट विकाश्पतादिकारी को दे दे आपका note traceable में से हटा के पुना पेंशन को चालू कर दिया जाएगा अगर आप लोग को जानकार या अच्छा लगे तो like, share and channel को subscribe ज़रूर करें